सर्वप्रथम आप सभी को 75वें गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। इस सभागृह में उपस्थित हमारे कुल सचिव प्रोफेसर अविनाश वाजपेयी जी, हमारे दो विशिष्ट अतिथि आए हैं, यूएन पॉपुलेशन फंड जिसके साथ हमने अनुबंध किया है और उन्होंने यहाँ प्रशिक्षण कार्यक्रम भी पॉपुलेशन फर्स्ट के साथ मिलकर किया और हमारे विश्वविद्यालय के संकाय श्री राहुल खड़िया जी को प्रशिक्षण भी मुंबई में दिया। ऐसे यूएनएफपीए madhya pradesh के रिप्रेजेंटेटिव प्रतिनिधि डॉक्टर सुनील जेकब जी हमारे बीच में। हमने इस अपने विश्वविद्यालय में लगातार प्रयास किया है कि अपने पूर्व छात्रों को हम मंच प्रदान करें, उनको प्रोत्साहित करें, उनका जो हमारे साथ संबंध है वो आजीवन रहें। इसलिए हमने पूर्व छात्र प्रकोष्ठ की जो है हमने स्थापना की। सीनियर से संवाद जैसे कार्यक्रम और अब सृजन जैसे कार्यक्रम, जहां उनके द्वारा जो रचनात्मक उनका जो भी कार्य है उसको एक मंच प्रदान करने का काम किया। वैसे ही आज हमने यह सोचा कि हमारे बीच में हम एक पूर्व छात्र को भी विशिष्ट अतिथि के रूप में बुलाएं। तो ऐसे हमारे बीच में जो है आरती शर्मा जी हैं, जो हमारी पूर्व छात्रा हैं और इस वक्त साधना न्यूज़ चैनल की स्टेट हेड हैं। मैं उनको भी, आरती जी एक सेकेंड आप उठ जाएं। हाँ, आरती जी हमारे बीच में हैं। यहाँ उपस्थित सभी विभागाध्यक्ष, सभी संकाय सदस्य, हमारे शोधार्थी, हमारे प्रिय विद्यार्थी, हमारे कर्मचारी बंधु और विशिष्ट रूप से हमारे कर्मचारी बंधुओं के परिजन, उनके परिवारजन जो आज बड़ी संख्या में यहाँ उपस्थित है। जैसे कि डॉक्टर खोबरे ने बताया, जनवरी 16 2023 में हम लोग यहाँ हस्तांतरित हुए। उससे पहले भी हम लोग यहाँ कार्यक्रम करते रहे। चित्र भारती उत्सव हुआ, 26 जनवरी यहाँ मनाया गया। लेकिन ये पहली बार है कि यहाँ एक छोटा सा हमारा एक अपना शहर, अपना एक छोटा नगर माखनपुरम बस गया है और इस माखनपुरम के रहवासी आज पहली बार इतने बड़े तादाद में आज इसमें भाग ले रहे हैं। मैं पूरे माखनपुरम परिवार को यहाँ स्वागत करना चाहता हूँ। आमतौर पर जो कुलपति का या अध्यक्षीय उद्बोधन है ये अंत में होता है, लेकिन मुझे लगा कि सांस्कृतिक कार्यक्रम के बाद आप लोग भी सुबह-सुबह निकले हैं, फिर आप लोग बहुत थक जाते हैं, तो मैं पाँच मिनट अपनी बात कह के फिर हम सांस्कृतिक कार्यक्रम का और अन्य जो आज कार्यक्रम यहाँ तय किया गया है वह करके हम सब मिलकर सहभोज करेंगे। मैं दो तीन बातें ही आपके सामने रखना चाहता हूं। मुख्य रूप से आज पिछहत्तरवां गणतंत्र दिवस है, यानी कि ये एक मील का पत्थर है हमारे राष्ट्रीय यात्रा में। हमने अमृत महोत्सव मनाया जब हमने पिछहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मनाया, और ये जो अमृत महोत्सव मनाने के बाद अब हम आ गए हैं अमृत काल में। और ये अमृत काल का उद्देश्य है कि जब हम अपना शताब्दी वर्ष एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में मनाएंगे, उस वक्त हमारा भारत एक विकसित राष्ट्र होगा। इसलिए विकसित भारत की संकल्पना की गई है और उस दिशा में वह सिर्फ आज हमारे 26 जनवरी के मेहमान फ्रांस के राष्ट्रपति मैक्रॉन आज कर्तव्य पथ पर राष्ट्रपति के साथ सलामी ले रहे हैं, हमारे विशिष्ट अतिथि हैं आज के। सैन्य बल, सैन्य शक्ति वहां प्रदर्शित किया जाएगा, लेकिन आज विशेष रूप से वहां नारी शक्ति का भी प्रदर्शन होगा कि अलग-अलग क्षेत्रों में किस तरीके से हमारी बहनें कंधे से कंधा मिलाकर इस विकसित भारत की यात्रा में हमारे साथ हैं। तो चाहे वो संसद में, विधानसभा में, पंचायतों में आरक्षण का विषय हो या हम अन्य जितनी योजनाएं हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ से लेकर, लगातार यह प्रयास में है कि जो आधी आबादी जिसे कहते हैं, क्योंकि यूएन पॉपुलेशन फंड उस दिशा में काम कर रही है, ये आधी आबादी जो है वो पीछे ना रह जाए। आज जो झांकियां 26 जनवरी को कर्तव्य पथ से निकलेंगी उसमें से एक झांकी अपने madhya pradesh की भी है, और उसमें हमारे प्रदेश से जो पहली फाइटर पायलट है अवनी चतुर्वेदी, स्क्वाड्रन लीडर, वह भी उस झांकी में होंगी। कितना गर्व का विषय है हम सबके लिए।
और बाकी तो इंटर सर्विसेज जो बटालियन है उसमें हर ट्राई सर्विसेज के सेना से, थल सेना से, वायु सेना से, नौसेना से हमारे महिला योद्धा हैं, वे उस परेड में शामिल होंगी। तो ऐसा कोई क्षेत्र नहीं रह गया है, चाहे वो आप में से कई लोगों ने वैक्सीन वॉर फिल्म देखी होगी विवेक अग्निहोत्री जी की। महिलाओं का कितना बड़ा योगदान रहा है, क्या-क्या कुर्बानियां उन्होंने दी है, तब जाकर जो है हमारा वैक्सीन तैयार हुआ अपने व्यक्तिगत जीवन में, अपने सामाजिक जीवन में। इसी प्रकार महिलाओं की बहुत बड़ी भूमिका हमारे मंगलयान में है, हमारे गगनयान में है, जो भी हमारे स्पेस के क्षेत्र में जो हम तरक्की कर रहे हैं उसमें बहुत बड़ी भूमिका महिलाओं की है। इसलिए आज का जो केंद्र बिंदु है, आज के इस पूरे राष्ट्र में जो उत्सव हो रहा है वो महिलाओं को लेकर है। और दूसरा है लोकतंत्र के मातृका, यानी कि मदर ऑफ डेमोक्रेसी। हमें पहले बताया जाता था कि वर्ल्ड्स ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी जो है वो ब्रिटेन है, लार्जेस्ट डेमोक्रेसी अमेरिका है, लेकिन वर्ल्ड्स लार्जेस्ट डेमोक्रेसी हम हैं, भारतवर्ष है। और अगर आप पुराने गणतंत्र की बात करें, लोकतंत्र की बात करें, तो आप देखेंगे कि प्राचीन काल से ही हमारे यहां, चाहे वो लिच्छवी राज्य रहे हों, जितने भी राज्य उस समय में रहे, उन्होंने एक गणतांत्रिक पद्धति को अपनाया था, एक लोकतांत्रिक पद्धति को अपनाया था, जिसके चलते हमारे यहां सवाल पूछने का, और पिछले तीन दिन से हमने देखा हमारे विश्वविद्यालय में हमने जो रामाख्यान आयोजित किया, आप में से कई लोगों ने उसमें भाग लिया, कि उसमें बार-बार बताया गया कि यह पश्चिमी अवधारणा नहीं है, चाहे वो भगवान श्री कृष्ण और अर्जुन का संवाद हो, चाहे वो यम और नचिकेता का संवाद हो, चाहे वो आदि शंकराचार्य और मंडन मिश्र का संवाद हो, चाहे वो यक्ष के साथ संवाद हो, यक्ष और युधिष्ठिर का संवाद हो, प्रश्न के माध्यम से ज्ञान को प्राप्ति करने का हमारे यहां हजारों साल से परंपरा रही है। लोकतांत्रिक जो परंपरा है, आज हमारे 26 जनवरी के जो भी कार्यक्रम है उसमें भी झलकता है। आप जरा देखिए, इस वर्ष के जितने लोगों को पद्मा पुरस्कारों के लिए चयन किया गया, उसमें आप देखेंगे कि कोई राज्य स्तर का या जिला स्तर का कलाकार है, लोक कलाकार है, लोकगीत गाता है, लोक नृत्य करता है, तो कोई बुनकर है, कोई हथकरघा का काम करता है। कभी सोचा जा सकता था कि ऐसे लोगों को कभी सम्मान मिलेगा, वो भी पद्मश्री जैसे सम्मान। एक समय था, दिल्ली से जुड़े काफी लोग यहां बैठे हुए हैं, आशीष जी हैं और अन्य लोग हैं। दिल्ली में पूरी लॉबी चलती थी और ज्यादा से ज्यादा डॉक्टर, उद्योगपति, यही सब लोगों को जो है पद्मा पुरस्कार मिलता था। लेकिन आज वनवासी क्षेत्रों में जड़ी बूटियों पर काम करने वाले 80-90 साल की महिला या किसी दूर दराज वनवासी क्षेत्र में काम करने वाले कोई स्वयंसेवक यानी कि वॉलंटियर, समाज सेवी, उसको भी जो है चयन किया जाता है और उसको पद्मा पुरस्कार दिया जाता है। लोकतंत्र और क्या है? यही लोकतंत्र का कि जो हमारी तरक्की हो रही है, जो हमारा गौरव है, उसमें उनका भी बहुत बड़ा योगदान हो। और ये तभी हो सकता है, तरक्की के लिए एक प्री कंडीशन ये है कि हमारा स्वाभिमान, हमें आत्मगौरव की अनुभूति हो, हमें लगे कि हाँ वाकई हम एक स्वतंत्र सार्वभौमिक राष्ट्र है, इस बात का एहसास होना जरूरी है। तो एक आत्म सम्मान का हमने देखा, एक राष्ट्रीय उत्सव हमने 22 तारीख को देखा अयोध्या धाम में, जहां एक सांस्कृतिक क्रांति का सूचक था, वो एक शुरुआत था जहां हमारे संस्कृति का पुनर्स्थापना हुई। तो ये जो यात्रा है, इसमें सर्वांगीण विकास समाज का हो, व्यक्ति का हो, व्यक्ति से समाज बनता है, समाज से राष्ट्र बनता है। तो ये सर्वांगीण विकास के लिए सड़कें बनना भी जरूरी है, ट्रेन चलना भी जरूरी है, सांस्कृतिक उत्थान भी जरूरी है, व्यक्ति निर्माण भी जरूरी है, चरित्र निर्माण भी जरूरी है। कोई आयाम ऐसा नहीं है जो आवश्यक नहीं है। एक व्यक्ति के जीवन में उसका एक आध्यात्मिक पक्ष भी है, उसका एक सामाजिक पक्ष भी है, उसका एक व्यक्तिगत पक्ष भी है, उसका एक पारिवारिक पक्ष भी है। इन सबको ध्यान में रखकर ही सर्वांगीण विकास राष्ट्र का होता है और तब जाके हम विकसित भारत बनेंगे।
और ये विकसित भारत या जो विश्व गुरु की बात हम करते हैं, ये कोई सामरिक ताकत के आधार पर नहीं होगा, सामरिक शक्ति के आधार पर नहीं होगा। हमारा आध्यात्मिक शक्ति होगा, हमारा शैक्षणिक शक्ति होगा, पूरे विश्व को देने का शक्ति होगा। जिस तरीके से कोविड काल में हमने वैक्सीन जो है गरीब से गरीब मुल्कों तक पहुंचाया, ताकि उनके जो नागरिक है वो भी बचे रहे इस महामारी से। उस दृष्टि से हमको अपने गणतंत्र दिवस को देखने की आवश्यकता है। ये मात्र एक उत्सव नहीं है, ये पिछहत्तरवां जो है ये लैंडमार्क है, मील का पत्थर है, तो हमको आत्मावलोकन भी करने की आवश्यकता है। मैं ज्यादा समय न लेते हुए दो मिनट अपने विश्वविद्यालय के बारे में भी बता दूं कि आपने देखा कि लगातार हम इस परिसर के ही नहीं, रीवा परिसर, दतिया परिसर, और हमें उम्मीद है कि जल्दी ही खंडवा में भी हमारा जो है अपना परिसर स्थापित होगा, दतिया परिसर। हम लगातार प्रयास कर रहे हैं कि हमारे परिसर मजबूत हो, हमारा माखनलाल का जो मुख्य परिसर है ये मजबूत हो, यहाँ सुविधाएं हम ज़्यादा से ज़्यादा सुविधाएं लाए। रेडियो करमवीर 15 अगस्त को ही शुरू हुआ था, मुश्किल से छह महीना नहीं हुआ। ये भारत का सबसे नवीनतम सामुदायिक रेडियो स्टेशन है, लेकिन मात्र पांच महीने के अंदर, शायद सामुदायिक रेडियो स्टेशन के इतिहास में कभी नहीं होगा, दर्ज किया होगा कि मात्र पांच महीने के अंदर नेशनल फर्टिलाइजर्स लिमिटेड, जो देश का एक बहुत बड़ा उपक्रम है सार्वजनिक क्षेत्र में, उन्होंने 10 लाख रुपए का स्पॉन्सरशिप हमको कार्यक्रम निर्माण के लिए दिया है। 180 एपिसोड हम तैयार कर रहे हैं ग्रामीण क्षेत्रों के लिए। मुझे नहीं मालूम आप में से कितने लोग सुनते हैं, लेकिन सीहोर की जनता सुनती है, भोपाल की जनता सुनती है। और मैं इस कार्य के लिए रेडियो करमवीर के पूरे टीम को, निदेशक डॉक्टर आशीष जोशी, प्रबंधक परेश उपाध्याय और सभी प्रोग्राम ऑफिसर्स, सबको मैं बधाई, साधुवाद देना चाहता हूं। उन्होंने एक रोल मॉडल खड़ा किया है कि माखनलाल विश्वविद्यालय जब किसी चीज में हम लोग पहल लेते हैं तो उसको हम एक रोल मॉडल बनाएंगे पूरे देश के लिए, पूरे सामुदायिक रेडियो के लिए। इसी प्रकार हमने सिटी यूनिवर्सिटी ऑफ न्यूयॉर्क के साथ मिलकर हमने वेदर स्टेशन का स्थापना की और आज ग्लोबल वेदर मैपिंग, जो वेदर मॉनिटरिंग का जो मानचित्र है, उसमें भोपाल को स्थान मिल गया है, क्योंकि माखनलाल ने यह प्रयास किया।
राष्ट्रीय शिक्षा नीति का हमने क्रियान्वयन किया है। पहले विश्वविद्यालयों में है हमने जो क्रियान्वयन किया, और अब हम नैक की तरफ बढ़ रहे हैं। मुझे पूरा भरोसा है कि अगले वर्ष जब यह कार्यक्रम होगा तो उस दिन जो भी चाहे कुलपति हो, वो इस बात का गर्व करेंगे कि हमारा नैक एक्रेडिटेड विश्वविद्यालय है। क्योंकि हमको आज का नहीं सोचना है, छह महीने का नहीं सोचना है, एक साल का नहीं सोचना है, पांच साल का नहीं, दस साल का नहीं, अगले बीस वर्ष बाद, अगले पचास वर्ष बाद हमारा विश्वविद्यालय कैसे होगा, हमको उसके बारे में सोचना है और उस दिशा में हमको काम करना है। इसलिए हम सतत प्रयास कर रहे हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की बात होती है। सुनील जैकब जी, आप संयुक्त राष्ट्र की प्रतिनिधित्व कर रहे हैं यहां। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की दिशा में मुझे बताने में बहुत खुशी है कि कल ही हमारे यहां ये सहमति आया है कि हम सीएसआर के तहत आईडीबीआई है ना वाजपेयी जी, आईडीबीआई बैंक ने हमारे जो ट्रांजिट हॉस्टल है उसको सोलार हीटर प्रदान कर रहे हैं और जल्दी ही वहां सोलार हीटर। हमारी इच्छा है कि एक वर्ष के अंदर हम सभी भवनों को सोलार करें और हम विश्वविद्यालय की ओर से जो यहाँ का पावर ग्रिड है उसको हम बिजली बेचें। हम इस स्थिति में आए, ये हमारा टारगेट है। हमें उम्मीद है कि इससे हम पूरी तरह एनर्जी के क्षेत्र में, बिजली के क्षेत्र में स्वावलंबी हो जाएंगे और हम काफी हद तक अपने संसाधन, अपने आर्थिक संसाधन को बचा पाएंगे जब हम सोलार में पूरी तरीके से चले जाएंगे। हमें इस तरह के बहुत सारे प्रयास और करने की जरूरत है। हम प्रयास कर रहे हैं कि जल्दी ही यहाँ अंदरून, अंदरूनी जो भी यहाँ सामान एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट में और बाकी जगह जाता है वो सब ई रिक्शा के माध्यम से हो और जल्दी ही ई रिक्शा भी जो है वो भी हम जल्दी ही यहाँ शुरू करेंगे। इस तरह लगातार हम प्रयास कर रहे हैं और मुझे ये सब संभव नहीं है अगर हम एक टीम की तरह काम ना करें। और उस टीम में संकाय भी है, कर्मचारी भी हैं और विद्यार्थी भी हैं। हम सब मिलकर इस विश्वविद्यालय को नई ऊंचाइयों में हम ले जाएं, यह संकल्प भी हमको लेना है। मुझे बताते हुए बहुत खुशी है कि जो चित्र भारती हमने यहां आयोजन किया था, अब ये पंचकुला चंडीगढ़ में इसका आयोजन हो रहा है और उसमें जो 48 फिल्में शॉर्टलिस्ट हुई है उसमें 13 फिल्में माखनलाल विश्वविद्यालय की फिल्में हैं। और कल ही हमने निर्णय लिया कि उन 13 फिल्म के जो निर्माता है उनको हम विश्वविद्यालय की ओर से हम उनको फेस्टिवल में भेजेंगे। इसका उद्देश्य है कि हम प्रोत्साहित करें हमारे युवा कलाकारों को, हमारे युवा प्रतिभाओं को कि वो और फिल्में बनाएं। सिनेमा अध्ययन विभाग बहुत ही अद्भुत कार्य कर रहा है। देश का सबसे नवीनतम सिनेमा अध्ययन विभाग आज देश में, विशेषकर उत्तर भारत और मध्य भारत में एकमात्र विभाग है जहां डिप्लोमा से लेकर पीएचडी प्रदान की जाती है और इस विभाग की चर्चा पूरे देश भर में हो रही है। देश के सबसे बड़े फिल्मकार आज इस विभाग में आ रहे हैं। मैं डॉक्टर पवित्र श्रीवास्तव और उनके टीम को बधाई देना चाहता हूं। इसी प्रकार भारतीय भाषा विभाग हमने जो शुरू किया है वह भी बहुत प्रशंसनीय काम कर रही है और जल्दी ही मुझे कल ही यह प्रस्ताव मिला है, वो भी मैंने सोचा कि कई प्रस्ताव बड़े समय पर आ जाते हैं, और वो national promotion council for promotion of Sindhi language, इनके जो निदेशक हैं हमारे मित्र श्री रवि टेकचंदानी जी का पत्र आया है कि जल्दी ही हमारे विश्वविद्यालय में K R Malkani centre for Sindhi journalism, K R Malkani Sindhi पत्रकारिता का केंद्र भारतीय भाषा विभाग के अंतर्गत स्थापित किया जाएगा और उसका फंडिंग केंद्र सरकार द्वारा किया जाएगा, national council for promotion of Sindhi language द्वारा। हमारी जो त्रैमासिक शोध पत्रिका है मीडिया मीमांसा, मीडिया मीमांसा को Indian council for social science ICSSR sciences research ICSSR के तरफ से अभी मात्र 10 दिन पहले 2.5 लाख रुपए का विशेष अनुदान मिला है। तो हम जो भी कार्य कर रहे हैं, मैं बधाई देना चाहता हूं भारतीय भाषा विभाग के लिए डॉक्टर राखी तिवारी जी और डॉक्टर जया सुरजानी जी को। और इसी प्रकार हमारे अद्भुत कार्य बहुत ही नवगठित भरत मुनि शोधपीठ कर रहे हैं, प्रोफेसर गिरीश उपाध्याय जी को भी मैं बधाई देना चाहता हूं। इतना भव्य, इतना अद्भुत, इतना ज्ञानवर्धक हमने जो रामाख्यान आयोजित किया उसके लिए विश्वविद्यालय का आज सकारात्मक दृष्टि से विश्वविद्यालय को पूरे शैक्षणिक क्षेत्र में देखा जा रहा है। ऐसे बहुत सारे और सफलताएँ हैं, अगर मैं गिनवाने लग जाऊँ तो आज का पूरा दो घंटे उसी में निकल जाएगा। मैं इसलिए ज्यादा समय न लेते हुए बस आपको यही कहूं, कहूंगा कि हम सब अपने अपने क्षेत्र में एक अच्छे विद्यार्थी की तरह, एक अच्छे संकाय, एक अच्छे कर्मचारी, हम अपना कर्तव्य पथ पर, ये कर्तव्य पथ मात्र दिल्ली में नहीं है, हम सबके मन में होना चाहिए, हम सबके दिल में होना चाहिए। हम सब मिलकर कर्तव्य पथ पर चलते रहें और अपने अपने, हम सब जाके सीमा पर जाके लड़ नहीं सकते हैं, सबको लड़ने की जरूरत भी नहीं है, हमारे फौजी काफी हैं, लेकिन हम सब अपने अपने क्षेत्रों में उत्कृष्टता की तरफ बढ़े। Excellence, let us move towards excellence. वो उत्कृष्टता जिस दिन हमारे अपने काम में, चाहे वो एक क्लर्क हो, चाहे वो एक संकाय हो, चाहे वो एक विभागाध्यक्ष हो, चाहे वो कुल सचिव हो, चाहे वो कुलपति हो, अगर उसका एकमात्र लक्ष्य उत्कृष्टता होगी तो ना भारत को कोई विश्वगुरु बनने से रोक सकता है, न माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता विश्व एवं संचार विश्वविद्यालय को देश के बेहतरीन विश्वविद्यालयों में गिनती में आने से कोई रोक सकता है। इसलिए हम सबको मिलकर इस दिशा में काम करना चाहिए। आज का दिवस अवश्य हर्षोल्लास में मनाइए, लेकिन आत्मावलोकन का भी समय है, अपने कर्तव्य की तरफ हमें जागरूक होने का भी समय है। मुझे पूरा भरोसा है कि हम विकसित भारत की दिशा में, हम भी एक गिलहरी की भूमिका में हम सब लोग अपना योगदान करेंगे, ये मुझे पूरा विश्वास है। आप सबको मैं पुनः पिछहत्तरवें गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएँ देना चाहता हूँ। मेरे साथ तीन बार आप बोलेंगे, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद।